दोस्तो इसका एक चमच आप रोजाना खालो जिन्दगी में कभी भी आपको स्किन की प्राब्लम नहीं आएगी मुँ में च्छाले नहीं होंगे इसके इलावा ओटो इम्यून डिसॉडर जिसके कारण joint pain, arthritis, osteoarthritis की समस्या हो जाती है जब हमारे शरीट की immunity हमारे खिलाफ ही काम करने लगती है उसी autoimmune disorder कहते है ये समस्या भी इसके सिरफ एक चमच से ठीक हो जाएगी इतना रामबान चीज है आपकी बिमारियां बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और पहली बात तो ये है कि अगर आप इसका सेवन लोजाना एक चमच करते हैं तो बिमारियां होंगी ही नहीं दोस्तो वो चीज है देशी घी, घर का बना हुआ दोस्तो हमारे देश में घी का इस्तमाल लोग पुराने समय से करते आ रही है काफी सारे लोगों को घी खाना पसंद होता है वही कुछ लोग ऐसे हैं जो घी का सेवन करने को हानी कारत मानते हैं घी को लेकर लोगों के बीच काफी सारे गलत फैमिया फैल गही है जिसकी वज़े से लोग अपने खाने में घी का इस्तमाल करने से बचते हैं जो दोग घी खाना पसंद नहीं करते आज मैं उनको बता दूँ कि घी ना खाने का जो आपका डिसीजन है वो हर हालत में गलत है अगर आप किसी भी वज़े से घी नहीं खा रहें तो आप एक ऐसी औशदी को खाने से बच रहे हैं जो कि बहुत सारी बिमारियों को दूर करती है क्योंकि घी खाने से हमारी बॉड़ी को जो फाइदे होते हैं वो किसी दूसरी दवाई से भी नहीं हो सकते दोस्तों आज की इस बेतरीन वीडियो में हम घी खाने के बेतरीन फाइदों के बारे में जानेंगी आपने देखा होगा कि गाव में रहने वाले लोग या फिर खानपाम में पूराने समय से चले आ रहे नियमों का पालन करने वारे लोग वे लमबे उमर तक हैल्दी रहते हैं साथ ही मुटापा हाठ की बिमारी उन्हें कभी नहीं होती आयोविय इम घी हमारी हड़ियों को मजबूत से हमें बचा कर रखता है तो अच्छा कोच चमकद बनाता है लेकिन घी का शुद्ध होना भी बहुत ज़रूरी है घी के अंदर एंटी बैक्टिरियल एंटी वाइरल प्रॉपर्टी पाई जाती है जो हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाती है ऐसे में घी इस्तमाल करने से हम हर मोसम में तरह तरह की बिमारियों के इंफे लचीलेपन और जोडों की मूवमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होता है अगर शरीर में इसकी मात्रा कम हो जाती है तो जोडों में से अवाज आती है दर्द होना शुरू हो जाता है जादतर कंडिशन में अर्थ्राइटिस जैसे बिमारियां होने की वज़ा यही होती है तो जिने भी जोडों में दर्द की प्राब्लम होती है उन्हें हमेशा गी खाने की सलाव जरूर दी जाती है क्योंकि गी खाने से जोडों के बीच पाया जाने वाला लूब्रिकेट की मात्रा बढ़ने लगती है इसलिए कहा जाता है कि गी खाने वाला व्यत्ती बुडाप से जुड़ी हर प्रॉब्लम ठीक हो जाती है इसके इलावा घी दोस्तों हमारे श्रीप में एनर्ची देने के साथ सुन्दरता भी परदान करता है इसमें मुझूद एंटियोक्सिडंट हमारी त्वच्छा पर नेचुरल ग्लो लाते हैं और साथी बालों के जड़ना या बा अगर आप घी की तुलना किसी भी खाना पकाने माले तेल से करते हैं तो उसके मुकाबले यह जादा लाइट होता है और जादा फाइदेमन होता है लेकिन आज जालतर लोग ऐसा नहीं सुचते जादा घी खाना हमारी सेरत के लिए बुरा होता है इससे हमें कही तरह की नु जालत के लिए अच्छा बताती है घी को बुरा बताती है उनके फाइदे नहीं है यह बताती है जिसके चलते आजकल जादा तर लोग घी को मोटा पा कॉलिस्टर बढ़ने वाला समझते हैं इसका सेवन करने से कतराते हैं जबकि यह बात पूरी तरह से सच नहीं है घी कही तरह से पोशक ततों से बरपूर होता है और यह सबसे ज़्यादा फाइदेमंद होता है गाए का घी जी हां क्योंकि गाए का घी हमारे शरील में कॉलिस्टर बढ़ने नहीं देता घी के अंदर फाइबर की मातरा अची होती है इसमें मौजोद चिकनाई हमारे पेट और आं चिए घी हमारे खून और शरील के दूसरे अंगों में पहुँच जाता है इसलिए इसका अصर हमारे शरील के अंगों के साथ हमारी आंगों और दिमाग परभी होता है रोजाना घी खाने वाले व्यप्ति की सोचने और समझने की शक्ती दूसरे लोगों के मुकाबले ज्य जमा रहता है, सांस लिने में दिक्कत होती है, सीना जमा रहता है, तो गी इसके लिए ग्राम पान उशदी के तरह काम करता है, अगर आप नाक के अंदर एक बूध घी डालेंगे, हलका सा गुन-गुना करके, तो आपको इसके फाइदे तुरंत मिलेंगे, आप गी का इस्तु ही होगी, आपको रोजाना घी का सेवन करना है, आईए जानते हैं घी का सेवन कैसे करना है, कितनी मात्रा में करना है, दोस्तों खाने में कोशिश करें कि गाए का घी ही इस्तमाल करें, क्योंकि घी अपने आप में एक प्यॉर फैट है, और गाए का घी सबसे ज़्यादा फ इस्तमाल आपको हमेशा दिन के समय में करना चाहिए, अगर घी काना चाहते हैं, तो इसकी मात्रा आपको एक चमबची रखनी है, आप घी का इस्तमाल कैसे करें, आप घी का इस्तमाल अपनी सब्जी में डाल कर, या फिर अपनी रोटी के उपर लगा कर सकते हैं, पर ध्यान इस चीज का आपने जुरूर ध्यान अटना है, इसके इलावा परहेज की बात करें, तो घी खाने के बाद आपनी जस्त ठंडा पानी या किसी भी ठंडी चीज का सेवन, दही का सेवन, या फिर सैलेड का सेवन नहीं करना, आईरवेग के नुसार घी जितना पुराना हो उत तो दोस्तों ये थी इन्फोरमेशन गी के बारे में, मैं उमीद करती हूँ कि आज से आप खुद अपने बच्चों को और वजुर्गों को गी खलाना जरूर शुरू करेंगे, और मात्रा का ध्यान भी जरूर रखेंगे, दोस्तों ये जानकारी ये इन्फोरमेशन यही त थैंक ये फो वाचिग मैं वीडियो, के बाई!